नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी हाल फिलहाल में बिहार में बहुत सारा जो भर्ती है वहाँ पे निकल के आ रहा है। अलग अलग ज़िलों के माध्यम से आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे निकल के आ रहा है और उसी क्रम में जो है एक और नई भर्ती यहाँ पे निकल के आई हुई है। तो आज मैं आप लोग को जो है उसी बहाली के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। फिलहाल ये जो बहाली है दोस्तों, ये तीन जिले में आप लोग का निकल के आया हुआ है और धीरे धीरे जो है हर एक जिले में आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे होने वाला है, क्योंकि जितना भी जिला है सब में लगभग जो है आप लोग का नोटिस धीरे धीरे जारी किया जाएगा। फिलहाल जो है तीन जिले का नोटिस यहाँ पे आ चुका है। तीन जिले का जो आप लोग का आवेदन है वहाँ पे शुरू हो चुका है। अगर आप इन सभी जिले से आते हैं या फिर इसके आसपास के जिले से आते हैं तो आप जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे जो है किसी भी जिले से आप आते हैं आप आवेदन कर पाइएगा, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। सबसे पहले दोस्तों आप देखिए कि बहाली क्या है और किस तरीके से वैकेंसी निकल के आया हुआ है, तो उसको जानने के लिए आपको करना क्या है, आप डायरेक्टली जो है इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। ये जो है आप लोग का बिहार गवर्नमेंट का जो आप लोग का नोटिफिकेशन का वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे आप आ सकते हैं। इसका लिंक मैं आप लोग को जो है डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में दे दूंगा, तो वहाँ से क्लिक करके आप यहाँ पे आ जाइएगा। और यहाँ पे आने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे देख पाओगे आप लोग को ऊपर में देखने को मिलेगा science and technology department Munger के तरफ से जो है आप लोग का ये बहाली निकाला गया है और सभी बहाली जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट की तरफ से यहाँ पे निकाला गया है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे जो नोटिस है, यहाँ पे जो है डिटेल मैटर का यहाँ पे ऑप्शन है, इस पर आपको जो है क्लिक करना है और इस नोटिफिकेशन को आप लोग यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पे नोटिस डाउनलोड कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से आप लोग का जो नोटिस है वहाँ पे ओपन हो चुका है और ये जितना भी आप लोग यहाँ पे बहाली है ये राजकीय महाविद्यालय जो होता है उसमें आप लोग यहाँ पे आया हुआ है। राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय में बहाली आप लोग यहाँ पे होने वाला है। मुंगेर के साथ साथ दोस्तों अलग अलग जिलों में आप लोग यहाँ पे आया हुआ है। यहाँ पे मैंने मुंगेर का दिखाया, यहाँ पे देखिए सिवान की तरफ से आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे निकल के आया हुआ है। रिक्रूटमेंट का ऑप्शन है, डिटेल मैटर का जो ऑप्शन है, इस पर डाउनलोड पे आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से इसका भी जो नोटिफिकेशन है वो आप लोग यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। सेम इसी तरीके से एक और आप लोग का आया हुआ है जो कि दरभंगा की तरफ से यहाँ पे आया हुआ है। यहाँ पे दरभंगा वाले पे जो है डाउनलोड पे आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग का जो है नोटिस यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है मैं इस नोटिस को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दरभंगा वाला भी जो नोटिस है वहाँ पे ओपन हो चुका है। ये जितना भी बहाली है दोस्तों ये आप लोग का बिहार के जो है विज्ञान एवं प्रौद्योगिक विभाग जो होता है उसके तरफ से यहाँ पे निकाला गया है। और ये जो वैकेंसी रहने वाला है ये एपेटेंस का आप लोग का बहाली होने वाला है। एपेटेंस ट्रेनिंग के पद पे जो है आप लोग यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से बहाली होने वाला है। बहाली का जो प्रक्रिया है, जो आवेदन प्रक्रिया है वो सेम रहने वाला है हर एक जिले का और जो भी आप लोग का क्वालिफिकेशन है वो भी लगभग आप लोग यहाँ पे सेम रहने वाला है हर एक जिले का। और आप लोग का जो यहाँ पे सैलरी मिलता है यानी कि स्टाइपेंड जो आप लोग यहाँ पे दिया जाता है वो भी आप लोग यहाँ पे सेम रहने वाला है। बस बदलाव ये रहेगा कि आप लोग का जो आवेदन का डेट है वो आप लोग का चेंज हो जाएगा और आवेदन का आप लोग का जो जगह है वो यहाँ पे जो है चेंज हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए आप लोग का जो बहाली आया हुआ है ये आप लोग का नेशनल अप्रेंटिस ट्रेनिंग यानी कि NATS के तहत जो है आप लोग का अप्रेंटिस ट्रेनिंग के पद पर ये जो भर्ती है वो आप लोग यहाँ पे निकल के आया हुआ है और अलग अलग ब्रांच में आप लोग का बहाली आया हुआ है। सबसे पहले जो है सिविल ब्रांच में आप लोग का बहाली आया हुआ है, मैकेनिकल में आया हुआ है, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स, या फिर लाइब्रेरी साइंस में अगर आप यहाँ पे जो है करना चाहते हैं तो इन सभी ब्रांच के लिए आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे निकल के आया हुआ है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन की बात करें, एसेंशियल क्राइटेरिया बताया गया है, तो सबसे पहले valid NATS student ID आपके पास होना चाहिए। तो ये जो है नेशनल एप्रेंटिस ट्रेनिंग का जो है आप लोग का एक आईडी होता है, ये आप लोग ऑनलाइन यहाँ पे कर सकते हैं। NATS का जो आप लोग का वेबसाइट है उसके माध्यम से आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आप लोग को स्टूडेंट आईडी यहाँ पे दे दिया जाएगा। साथ में यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि बीटेक या फिर डिप्लोमा अगर आप किए हुए हैं रिलेवेंट जो ब्रांच है इस ब्रांच में, तब आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। यानी कि मान लीजिए आप सिविल वाले में जाना चाहते हैं तो अगर आप सिविल में जो है बीटेक किए हुए हैं या फिर जो है डिप्लोमा किए हुए हैं तो आप जो है इस ब्रांच के लिए अप्लाई कर पाइएगा। साथ में यहाँ पे डिग्री डिप्लोमा जो आप लोग का रहेगा, यानी कि जो आप लोग का कोर्स खत्म हुआ है वो जो है तीन साल से ज़्यादा यहाँ पे पुराना नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप लोग जो है इसमें आवेदन नहीं कर पाइएगा। उसके साथ साथ अगर आप यहाँ पे जो है बीटेक किए हुए रहेंगे तो पंद्रह हज़ार रुपया जो है आप लोग को स्टाइपेंड यहाँ पे दिया जाएगा। अगर आप यहाँ पे जो डिप्लोमा होल्डर रहेंगे तो दस हज़ार रुपया आप लोग को जो है मंथली आप लोग का जो स्टाइपेंड है वो आप लोग यहाँ पे दिया जाएगा। तो ये आप लोग यहाँ पे जो सैलरी है एक तरीके से मान लीजिए कि सैलरी ही आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। और एक साल का जो है आप लोग यहाँ पे कोर्स रहेगा, यानी कि एक साल जो है फिलहाल आप लोग वहाँ पे नौकरी दिया जा रहा है, आप लोग को ट्रेनिंग यहाँ पे दिया जाएगा। आगे कोई बहाली आता है तो उसमें आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा और आप लोग का जो नौकरी है वहाँ पे लग सकता है। उसके बाद यहाँ पे जानकारी दिया हुआ दोस्तों कि इच्छुक उम्मीदवार सभी प्रमाण पत्रों की स्व अभिप्रमाणित तथा मूल प्रति के साथ जो है साक्षात्कार हेतु दिनांक सोलह सात दो हज़ार चौबीस मंगलवार को राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय सिवान पुराना सूता मिल मेड़बा रोड सिवान में आप जो है यहाँ पे जाइएगा और सुबह ग्यारह बजे से आप लोग का जो यहाँ पे इंटरव्यू है वो यहाँ पे होने वाला है। तो यहाँ पे जो है सोलह तारीख को आप लोग का इंटरव्यू होने वाला है जो कि आप लोग का सिवान में होने वाला है। और यहाँ पे दरभंगा वाला में देखिए कब आप लोग का इंटरव्यू होने वाला है, तो यहाँ पे पच्चीस सात को आप लोग का जो है दरभंगा में यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। मुंगेर में देखिए कब आप लोग यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है, तो मुंगेर में चौबीस सात को आप लोग का जो इंटरव्यू है वहाँ पे होने वाला है। तो ये जो है तीन जिले की तरफ से अभी बहाली निकल के आया हुआ है और लगभग जो है आप लोग का सारा ब्रांच जो है लगभग सेम रहने वाला है, क्वालिफिकेशन भी आप लोग का सेम रहने वाला है और यहाँ पे जो आप लोग का स्टाइपेंड है वो भी आप लोग यहाँ पे सेम रहने वाला है। बस आप अपने जिले का जो एड्रेस है उसको यहाँ पे देख लीजिएगा और वहाँ पे जाकर आप इंटरव्यू दीजिएगा। इंटरव्यू देने के बाद आप लोग यहाँ पे जो सिलेक्शन है वहाँ पे कर लिया जाएगा। तो इस तरीके से भर्ती यहाँ पे निकल के आया हुआ था, मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है। इस वेबसाइट का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो वहाँ से आप जो है डायरेक्टली अपना जो वेबसाइट है इस पर आ सकते हैं और नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको वहाँ पे जानकारी मिल पाएगा और हम भी आपके लिए इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।